जैहिंद दोस्तों स्वागत है आपका विजेपत एजुकेशन पालंपूर के ओनलाइन प्लैटफॉर्म पर फटाफट हमारी क्लास में जैहिंद का नारा लगा के और फटाफट इस मेदान में कूथ जाएए फटाफट फटा जल्दी से हमारे साथ इंडिया के स्टेटिक जीके क्लासिस स्टार्ट हो रही है और इसमें हम हिमाचल पुलिस पटवारी, SSC GD और हिमाचल पुलिस के कॉंस्टेवल की त्यारी के लिए जो है अब प्यार हो चुके हैं और विजेपत एजुकेशन जो है आपके लिए प्यारी के लिए हम रोजाना जुड़ते हैं धुके जिवन को सफलता की और बढ़ा पाएंगे उतना ही इन बच्चों को और सब बच्चों को लाब होगा यही मेरा लक्ष है कि पर किसी का जो सपना है नौकरी सरकारी का, वो पूरा किया जाएगा और मैं उसको करने में जो है, वो पूरा का पूरा सहयोग अपने बच्चों के साथ जो है, वो करूँगा लिंक को शेयर कर दिएगा, फड़ाफट वीडियो को भी शेयर करिएगा जल्दी से जल्दी, सभी जुड़ जाएं, और पहले प्रशन का जवाब देना शुरू करें, भार्तिय गन्ना अनुसंधान संस्थान किस राज्य में हैं, गन्ना अनुसंधान संस्थान कहां पर है, सभी अंसर साथ साथ में देना शुरू करतें, इंडिया का स्ट्राटिक भी है जल्दी सी अंसर दीजीए गा यूपी के साल जा रहे हैं पिक कोनिश नहां stay up February discovery है उत्तरप्र्देश उत्तरप्रदेश में थोड़ा सा कर लेजिएगा केंद्रिय भेड और अनुसंधान केंद्र कहा है टॉंक राजिस्थान में राष्ट्रिय बनस्पति और केंद्रिय आउश्दिय अनुसंधान कहा है लखनाव में राष्ट्रिय पोशन संस्थान कहा है है रासाइनिक प्रध्योग की संस्थान कहा है है सवाल its किस राज्य में से संथित है its को है सभी साथ में से जुडा हुआ है सभी म॥ां सबूं इंच्छ इसलिदवां इए, सभी ऐणार आष्ट सबूंञाओ सुर चिर धोल्वा श्याओ सुना है और आपको पता है आपका बिलकुल सही अंसर है सधी उत्राखंड इसका सही option है बिलकुल सही मुनीश रादा नेदीर भीानल बहुत बढ़त बढिया विटा यह है हमारे मेले और प्रसित्युहार जो पारत के हैं क्यों अलग्द संक्रा तो याद रखिएगा ये तमिलाडू से जुड़ी है वीडियो को शेयर कर दीजिएगा लाइक करिएगा और कमेंट करते रही है बचो अगला सवार तमिलाडू से ही जुड़ा हुआ है तमिलाडू का रंगा स्वामी मंदिर जो है वो किस शैली में बना है सभी कमेंट करिएगा शिखर शैली पगोड़ा शैली द्रविड शैली यानि में से कोई नहीं कौन सी शैली है प्यारे बचो सभी अंसर करिएगा मैं इसके बाद आपको मंदिरों से बताऊंगा मुनिशलाना द्रविड क अगला सवार जाने से पहले देखेए परषित मंदिर और उसकी शजैली हुआ मन्दिर का हैम जय चंदेल शासको ने बनाए आसे पि ने शाही नागर शैली में मॉत्त इंपोर्टन ऑ्क इणाना दोर सबसे अलग एक सपना सरकारी नौकरी अगला सवा, केवला देव राष्ट्रिय उध्यान किस राज्य में स्थित है, केवला देव राष्ट्रिय उध्यान, जल्दी से अंसर कमेंट करिएगा, आपके हिसाब से क्या अंसर होगा, केवला देव राष्ट्रिय उध्यान कहां पर स्थित है, साथ साथ में बीडियो को और भी उध्यानों को सुंदरबन कहां पे पश्चिम बंगाल में नंदा देवी उध्यान कहां है उत्राखंड में काजी रंगा एक सिंग वाला गैंडे के लिए जान जाता है असम में ग्रेट हिमाले नेशनल पार्क हिमाचल प्रतेश में पूलों की घाटी कहां है इस परकार से यह पंशित उध्यान है उननको भी आद करिए vidéo उत्राखंड को का जाता है užत्यान हमें कि कि वांग इदेव स्वार्ण के सहारचल ने इस निर्बा ने से सब्सक्रूस प्रम देखा और और वाला है क्योंकि computer के भी questions साते हैं हमारी classes के जो को आपको देख सकते हैं daily to daily अभी आपको जो है कल से अपडेट होना शुरू हो जाएगा कि कौन सी class जो है इस class में आपको कौन कौन से subject मिलने जा रहे हैं वन्य जीव अभरन दीजिएगा अरुनाचल प्रदेश के साथ जा रहे है मुनीश रान और निदितमान असाम के साथ जा रहे हैं और मैं जा रहा हूँ अरुनाचल प्रदेश बिल्कुल सही मुनीश रणा बिल्कुल सही प्यारे बचे बहुत बड़ी आंसर है अब ये है वन्य जीव अभेरन प्रिष्णा वन्य जीव अभेरन आंधर प्रदेश में है काल वैली वन्य जीव अभेरन अरुनाचल प्रदेश में है बरेला जेल सली पक्षी बिहार में हैं, सीता नदीम बन्य जीव भरंका है, चतिसगड में, भगवान महापीर कहां है, गुवा में, पून बन्य जीव भरंका है, गुचरात में हैं, इसी प्रकार से अभेरनों से जुड़े हुए सवाल, बहुत बार पेपर में पूछते हैं, तो पचो आप नोट भी कर लिजीगा, साथ हो साथ, अगला सवाल, अमन गड़ टाइगर जर्व, किस रज्य में स्थित है, सभी साथ साथ में वीडियो को शेर कर दिएगा, अमन गड़ टाइगर जर्व, कहां पर सत है, सभी साथ साथ में वीडियो को शेर कर दिएगा, अपने दोस्तों म भी बढ़ेंगे सभी से निवेदन रहेगा कि आप अपने दोस्तों में भी हमारे अप्डेट्स को जो है शेर किया करें जितनी शेर करेंगे उतना ज्यादा आप होगा प्यारे बचो अनसर देख लेते हैं अमन घठ जो है रोहिद शर्मा आये हैं के साथ चार रहे हैं अनसर रहे case उत्तरप्र प्रदेश जो है इसका सही अनसर है फिचस्ट सम् तुर्ष यह बंदिपूर नेशनल पार्क और नगर होल कहांपे करनाटक में पनना अभेरन कहांपे हैं मठ्यप्रदेश इस परकार से याद रखिएगा जाने से पहले को बिंद बल्लव पंथ और जील किस राचे में स्थित है को बिंद बल्लव पंथ कहां पर है जल्दी से अंसर करें प्यारे बचो तर प्रदेश के साथ जा रहे हैं निधी दीमान बहुत बड़िया बचा और रख अंसर है आपका और फटाफट यूनीक अंसर दिया है आपने कोई बहुत बुरा नहीं है बहुत अच्छा अंसर है सबसे फास्ट अंसर दिया है आपने उत्तर परदेश यह हैं जीलों से जुड़े हुए आरत की टॉटल जीले नोट कर लेना सभी बच्चों को जो वीडियो देख रहे है या बात में भी देखेंगे और हमी सर कहां पर है ये भी गुजरात में और हुसेंद सागर चील कहां पर है तैलंगाना में स्थित अपर जो यह बहुत पार पेपर में पूछे जाते है कनु कुमार्स सी ऑप्शन दे रहे बहुत प्रियाजसा दे रहे अब इसका अंसर दीजिए प्रिश्न राज सागर पांत किस नदी प्ताएं फिशन राज सागर जो है कहां पर सत है साथ साथ में प्रिदियो को भी लिंक करें और अपने प्रेंस में भी इसको शेयर करते चलें सभी साथ साथ में प्यारे बचे बहुत बढ़िया से आपके अंसर आ रहे है मुनिश राना दे रहे हैं देख ल कावेरी नदी करनाटक में स्थित है कहां पर है कावेरी नदी पर है और करनाटक में स्थित है नोट कर लिजिया अब देखिए प्रमुक बांध कौन कौन से हम लेकर आए हैं रिहंद बांध रिहंद नदी पर ही है उत्तर प्रदेश में है कहां पर है उत्तर प्रदेश में नहиं पर स्टेच्छी अफिरी यूइस गॉरगर laquelle कवेर बनाई और थमिलाडव मेंग। कि आसे बैदे स्वी अंसर देखिएगां और पताते रहेंगा कि आपको कॉष्चन पसँंद आते हैं नहीं आते हैं भारत का सब्से उंचा जलपरपात की जर्ने बात करें, कौन सा है? जलपरपात जलदीसे अंसर करियेगा आपके हिसाब से कौन सांसर है a, b, c, d? बिलकul निदिजि बिलकुल सही अंसर दे रहे हैं आप पुछिकल, करनाटक यख उन्चीकल, करनाटक बिलकुल सही अंसर और आपने सबसे पहले अंसर दिया है बहुत बढ़िया बचे है तो ये जल्प्रपाथ है। कौन सा कहां पर है बेनियल कहां पर है थ्ञाले में पलानी कहां पर है, कुल्लू में है, हिमाचर परदेश की बात करें, रज्जत, मत्यपरदेश, कोसली, करनाटक, कांडवगड, महाराष्ट्र, शिवाना समुंदर, कहां पर है, ये है करनाटक में, तो आपने ये परमुख जलप्रपात है, ये भी नोट कर लेने हैं, और क्या अंसर होगा, अधिल दर्रा कहां पर स्थित है, साथ साथ में, तो ए के साथ जाने हैं, और बिल्कुल सही कनू, बिल्कुल सही, और आपकी बात का जवाब ये है, कि जीडी वालों की 21 साल, सारे 17 से लेकर 21 साल उमर होती है, जीडी की, औरों की 23 साल होती, वही जो एज ह है, वह आर्मी के चाहिए, अब दर्रों से जुड़े हुए, कुछ परमुक दर्रे देख लेते हैं, इमलिस ला दर्रा कहां पर है, ये लदाक में, कारा टैक कहां पर है, जम्मो कश्मीर में, ट्रेल पास कहां है, उत्राखंद में है, जॉन किया दर्रा कहां पर है, तो ये स करते हैं हमारा नए से नहीं शुरुवात से वो है हिमाचल पुलिस पटवारी और हिमाचल परदेश के जो इंग्जाम है अगामी उनके हिंदी से जुड़े हुए सवार पहला सवार एक सपना सरकारी नौकरी का अभ्यास का विशेशन रूप बताएं अभ्यास का विशेशन इसी परकार से हमारे सभी सब्जेक्ट्स जो है वो वन बाइवन लगेंगे बचो तो बने लएगा इसी चैनल पर आपकी त्यारी जो है वो बहतर त्यारी करवाने के लिए मैं त्यार खड़ा हूँ तो जाना आपको मैं लिक्र आता हूँ सबी साथ में वीडियो को शेर कर दिए अगला सवार त्यांत शव्द का रिया विशेशन बताना है त्यांत शव्द का क्रिया विशेशन क्या होगा जल्दी से अपना अंसर दे परिमान वाचक, C option, परिमान वाचक जो है, उक्रिया विशेशन रहेगा, अत्यांत का, अत्यांत का जो है, परिमान वाचक जो है, संभीधान का संधी विछेद बताएं, संभीधान का संधी विछेद बताएं, संभीधान का संधी विछेद बताएं, संभीधान का संधी अंसर रहेगा सम जमा विधान सम जमा विधान इसका सही अंसर होगा प्यारे बचो सम जमा विधान बिल्कुल सही अंसर होगा क्लास अवार इसमें वियंजन संधी नहीं है वियंजन संधी कहां पर नहीं है सबी अंसर करें बिल्कुल सही अंसर होगा, प्यारे बचो, रसायन, मैं जो है, वो विंजन में संधी नहीं है, next, केतन कपूर दे रहे हैं अंसर, बिल्कुल सही भया, बिल्कुल सही, अपनी प्रैक्टिस करते रहे हैं, कोई इशू नहीं है, next, सत सही शव्द का समास भेद बताएं, सत सही श बिगू, बिल्कुल सही अंसर है, A option, अगला सवाल, राज दरवार में कौन सा समास है, राज दरवार में कौन सा समास है, सभी से रिक्वेस्ट रहेगी, कि वीडियो को लाग साथ में शेयर करें, और लाइक करें, और अंसर साथ साथ में करें, राज दरवार में कौन सा समा इसलिए आज ही एसी स्क्रीन लेकर आया हूँ मैं क्योंकि इतना की एक एक रात का टाइम होता है तो फिर जादा फाइदा रहता है इसलिए मैं यह लेकर आया था इसका क्रॉक्त अंसर क्या रहेगा वह है अध्र पूरिश ए आप्शन अध्र अनिकेधन बिल्कुल सही अंसर बिल्कुल सही अंसर है नेक्स्ट ज्यानक रस का स्थाई भाव है पताएं आज मैं डेली टेली वीटा और बढ़ा रहा हूं इसमें मैं अध को इंक्लीड करना हूं और इंग्लिश को इंक्लीड करने वाला हूं और सब के 10-10 सेट लगवा रहे हैं आप 15-15 बोले वहां पे 10-10 है और एक्स्ट्रा डेटेल के साथ है हिंदी की कोई डिटेल नहीं होती और वह सब में डिटेल है तो एकम से कम डेली के 100 कोशिश है कि लगाने हैं तो मैक्सिम सभी सब्जेक्स को इंक्लिव कर रहेगा वो है भय ए ऑप्शन भय जो है ए ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन है हिंदी साहिते का नॉमा रस कौन सा है हिंदी साहिते का बहुत बार आती है हिंदी हर एक इंग्जाम में आती है हिंदी सबके काम आती है यह हिंदी बताएं 14 सिदंबर को भी आती है न हिंदी जल्दी से दीजेगा इसका असर रहेगा वह है SHANTRAS अगला सवाल हिंदी साहिते के किस भाव को छायाँ को भी कहा जासकता है डिल कि एंसर करें हिंदी साहिते किस भाव को भी कहा जा огए है A, B, C, D चार options सभी अंसर करें प्रतंसर रहेगा समेक, समाप्त संचारी भाव, बिल्कुल सही संचारी भाव जो है वो इसका सही अंसर होगा सही अंसर जो है, वो संचारी भाव है अगला सवाल उस्तकाले में शोर मचाना किस परकार का वक्य है सभी कमेंट करिएगा, वीडियो अची लगे, उसी वक्स शेयर करिएगा पताएं आपको अपती उस्तकाले में शोर मचाना जो है, वो किस परकार का भाव है प्राहुल कुमार, B option के साथ जा रहे है तो मान आये हैं, C option के साथ तो मैं बता देता हूँ, यह है निशेद वाचक, किसी चीज के उपर निशेद लगाना, ना किस संकेत यह है निशेद करना मतलब, वो चीज नहीं करने के लिए मना किया, निशेद वाचक ने जाएगा यह सवाल आज के सवाल यह थे, और अब मैं लेकर आया हूँ आपके लिए, क्रंट अफियर की क्लास, तो क्रंट अफियर में जो कि आपकी सरकारी नौकरी के लिए उपयोगी है सभी परिक्षाओं के लिए उपयोगी है, इनके सवालों के साथ बने रहेगा, हमारे साथ की नहीं है, सिर्फ गे, हिंदी, इंग्लिश, वर इंग्लिश निया, क्रंट अफियर और हिस्ट्री की लेकर आया हूँ, यानि कि स्ट्रीक जी के, चार क्लास हैं आज, तल से मैठ की च्रास होगी, और अगर आज से लगा नहीं तो आज से लगा लेंगे, कोई इशू नहीं है, मैत की भी, जैसा आपको अच्छा लगे बज़े क्या है, अगला सवाल, केंदर ये गिरी है, मंतरी अमित शाह, चंडीगर में पहले, ये इसकी डिटेल दियोगी, देश के पहले साइबर सुरक्षा केंदर को देश के सभी राजियों के साथ जोड़ा जाएगा, साथ ही देश के सभी केंदर शासित प्रदेशों को भी अगले बताएं, most important सवाल आ रहा है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स, कहां पर शुरू होंगी, केतन असम के साथ जा रहे हैं, आप अपना अंसर करते रहें सभी, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छटा संसकरन कहां होगा, सभी अंसर साथ साथ में करें, वीडियो अची लगे तो व 2024 की करटंसर रहेगा, वो है तमिलाडू में बचोंग, आहां पर होगी, तमिलाडू में जो की 19 जनवरी से शुरू होनी है, कबसे? 19-31 जनवरी तक चलनी है, याद रखिएगा, और नोट भी कर लियेगा 19-31 जनवरी तक चलेंगी तमिलाडू में होगी, और इसे होगा और इसका PDF भी आपको मिलेगा इस class के बाद में जैसे ही आपकी class cover होगी तो इसका PDF पाने के लिए आप बीजेपत government exam preparation app के माध्यम से ले सकते हैं अगला सवाल हाल ही में देश की पहली महिला ADC इनकी सहायक D.Camp के रूप में किसे नुक्त किया क्या है जलती से अपना answer करें कौन है हमारे पहली महिला ADC ADC प्रकर answer क्या रहेगा वो है पचो मनीशा पॉडी C option C option जो है वो इसका सही answer होगा C option Next सवाल इंचाने से पहले सुननीचे इसकी detail भी वायू सेना IAF की महिला है अधिकारी है मनीशा पारी को भारती शोसस्तस बल में भारत की पहली महिला सहायक D.Camp के रूप में नुक्त किया है इसी के साथ ही मनीशा पारी देश की पहली महिला ADC भी बनी हुई है और तो मनीशा पारी को मिजरम के राजेपाल डॉक्टर हरी बाबू कंभम पती ने जो है ADCamp नुक्त किया है याद रखिएगा एक तो मिजरम वालों ने दिया है और वहां के राजेपाल कों थे यह भी याद करने वाला कोशन है बहुत बढ़ी है आल ही में किस राजे सरकार ने Mission Daks की पहल शुरूआत की है Options आपके सामने है सभी अंसे कहूँगा की अपना अंसर जो है साथ साथ में करते रहें प्रट अंसर क्या रहेगा मत्यपरदेश के साथ जा रहे हैं मैं बता देता हूँ प्रट अंसर रहेगा वो है बिहार Mission Daks पहली शुरुआत कहां पर की गई है वो की गई है बिहार में और बिहार में जो है ये पढ़ाई में कमजोर 25 लाख बच्चों के लिए दिसंबर से एक स्पेशल कारेकरम शुरू हो रहा है इस Mission का नाम रखा है Mission Daks के नाम से रखा गया है दिया गया है ये कारेकरम पढ़ाई में कमजोर 29 लाख बच्चों के लिए शुरू किया गया है जो कि हाई क्लास में पहुँचने के बाबजूद भी सर्ल हिंदी शब्द पढ़ने में असमात है यानि कि Easy Easy Word School नहीं पढ़ पाते हैं यार के भया बाबुजी और मिशन दक्ष अभ्यान मैं पहली से लेकर बार्मी तक के शत्त प्रतिश्य स्थिक्षों को जोड़ा जा रहा है तिकि सभी टीचर्स को भी इसमें जोड़ा जाए आल ही में चर्चा में रहा अमरित व्रिक्ष अंदोलन नोट करिएगा अमरित व्रिक्ष अंदोलन का संबंध किस राज्य से है सभी अंसर कर सकते है प्रकंसर क्या रहेगा बचों वो है असम असम जो है वो इसका सही अंसर रहेगा बिल्कुल सही अंसर होगा असम देख लेते हैं इसकी डिटेल में मुख्य मंत्री हेमंत विश्वा सर्मा ने असम की सरकार के हैं उन्होंने अमरित विक्ष अंदोलन के नाम पर एक महत्पूर प्रयास किया है इस अंदोलन का मुख्य चार उदेश्य है कि क्या है पहला उदेश्य पूरे असम में एक तुरोड पोधे लगाना प्रतिभोगियों का प्रत्यक्ष लाव अंतरन योजना के माध्यम से वितिय सहायता पतार करना व्रिक्ष अर्थ विवस्ता को बढ़ावा देना और अरित कवरेज को बढ़ाना यह है असमसर्टार के उदेशी जोकी अमरित व्रिक्ष अंदोलन से जुड़े और यह क्वेशन नमबर है आपका स्टार्ट हुआ है चठा बताएं भारती नोसिला को सौपे गई पहले सर्वेक्षन पोथ का नाम बताएं पहला सर्वेक्षन पोथ कौन सा दिया गया है आपके पास ऑप्शन है प्रत अंसर रहेगा वो है संधायक संधायक जो है वो बी ऑप्शन संधायक इसका सही अंसर है भारती नोसिला के अध्यक्ष कौन है देखिए एर्श पार्शल सुब्रुत उखरजी है पहले तो यह याल किएगा नेस्ट आगे अब वर्तमान कौन है यह तो प्रतम अध्यक्ष थे वर्तमान कौन है आर हरी कुमार रक्षा मंतरी कौन है हमारे भारत के रक्षा मंतरी है राजनात सिंग्ग वीडियो अची लगे तो शेयर जडूर करिए नेस्ट कोशन की दफ चलते हैं यूनेस्को की अमूर्थ सांस्कृति विरासत शुची में शामिल किया गया है किसको शामिल किया गया है यूनेस्को में बताएं आप रजनीश राणा ए ऑप्षन के साथ जारे हैं सभी अपना अंसर साह साथ में देते रहिएगा प्रक्ट इसी चैनल पे और आपको हम पूरा का पूरा फूरा ग्यान देंगे और इसका सही अंसर क्या होगा वो है प्रशिस्थ शिरव वास्तव प्रशिस्थ शिरी वास्तव जो है वो विशिष्ट रेल सेवा प्रुसकार से समानित के अंगला सवाल हाल ही में हारती नो सेना युद्ध पोथ की कमान संभालने वाली पहली महिला अफसर कौन थी जिसने युद्ध पोथ को संभाला है सबी answer कर सकते है कमेंट कर सकते है समय के अंदर-अंदर तरह या रहेगा A, B, C, T 4 options है प्यारी बचो तरह रहेगा वो है C, प्रेणा देवस्थली प्रेणा देवस्थली जो है वो बिलकुल सही answer है प्रेणा देवस्थली हाल ही मैं प्रण्ट अफेर का, बिलकुल रजनीश्च, मोहन यादव, मोहन यादव जो है, वो CM बने है, अध्यपरदेश के, प्रण्ट अफेर में बहुत जादा पूछे जाने वाला सवाल है, वीडियो के साथ बने रहेगा, ये है, उख्यमंत्री की लिस्ट, हिमाचर प्रदेश में जो बने है, नए, नए तो क्या साली हो गया, सुखविंदर सिंग, सुखु, महाराष्टर में कौन बने है, शिरी, एकनाथ, शिंदे, गुजरात में कौन बने है, भुपेंदर पटेल, उत्राखंड के कौन है, कुशकर सिंग, धामी, उत्तरवदेश के कौन है, योगी आपके लिए most important रहेगा, quiz की form में, बने रहेगा इसी channel में, विजयपत government preparation, आपको डेली नया कुछ लेकर आता है, फर्स्ट सवाल आपका, पहला सवाल आ चुका है, सभी answer करने की कोशिश करिएगा, राजु नेगी भी आये हैं हमारी कालास में, और आपका भी स्वागत है इमें लिखित मैं से किसे nightgale of India के नाम से जाना जाता है, जल्दी से अपना answer साथ साथ में दीजिएगा, nightgale of India, स्रोजनी नाइडू के साथ जा रहे हैं, answer जान लेते हैं, correct answer क्या रहेगा प्यारे बचो, वो है D option, स्रोजनी नाइडू, स्रोजनी नाइडू जो है वो बिल 1879, इंग्रिस में थोड़ी प्रावल में आती है, को हैद्रावाद में हुआ था, फिक है, शीरी मती, स्रोजनी नाइडू, उत्तरपरदेश की पहली महिला भी है, जो की महिला राजेपाल बनी है, याद किएगा, पहली राजेपाल, कौन थी स्रोजनी नाइडू थी, 1925 मे भारती राष्टी कॉंग्रेस के कानपुर अधिवेशन में प्रतम महिला अध्यक्ष भी बनी है ये, और एक परसिद राजनीता के साथ साथ वे, एक कुशल लेखी का भी थी, उनकी प्रमुक रचनाय कौन सी है, ये नोट कर लेना चाहिए, आपको, The Golden Press Hold कवीता लिखी है, प्लेन क्विन, बिनर्स लिखी है कवीता, The Word of the Times लिखी है, स्रोजी नाइडू की ये, का निधन जो है, वो दो मार्च, उन्नी सो न्चास को जो है, उत्तर प्रदेश में हुआ था, जो कि बच्चों, आपको त्यार करना है महात्मा गांधी से जुड़ा हुए सवाल, अंसर क्या होगा, आपका अंसर करें, 30 जनवरी के साथ जा रहे हैं, बहुत बढ़िया, बी आप्शन, 30 जनवरी 1948 को इनकी मृत्यू हुई है, यानि की इनको मार दिया गया था, नतुराम कोट से के दोवारा, तो 2 जनवरी, 149 को इनका जनम हुआ था, और 30 जनवरी 1948 को दिल इनका जनम पेशावर पाकिस्तान में हुआ है, उनका जनम पेशावर पाकिस्तान में हुआ है, उन्होंने हिंदी फिल्मों में काम करने के लिए अपना नाम बदल कर दलीप कुमार कर लिया, उन्हें भारती फिल्मों का सर्वोच समान, दादा साहिब फाल के पुरुषकार से सम्मानित किया गया है, इसके अलावा इन्हें पाकिस्तान के सर्वोच नागरिक समान, यानि यह ने हैं एक तबिंग विए फंव नतरु दॉह इतन जजवलकों वर्लेट ही बिल्कुल सही महीर सेन इंग्लिश चैनल पार्क करने वाली फारती से पहली महीर सेंट जो है 1958 में सक्तमबर में इन्होंने किया था भारत ही नहीं बलकि पूरे एशिया में पहले तराक थे जिन्होंने इंग्लिश चैनल को तैर कर पार किया और वर्ष 1966 में एक कलेंडर वर्ष में पांच अन्य स्टंड्स को तैर कर पार करने का दुनिया का पहले की द राक बने इन्हें पढम शीरी से पढ़ा विभूशना से भी समानित किया गया है चाह सवाल कंछे न के एवल शिर्लंका की पहली है कि परधान मंत मंत्री थी कौम थी पहली तुन्या की पहली स्ही है आपका शिरी माउवब बंढ़ार नाय के बिलकुल सही अंसर मुनिष शर्मा, निधी धिमान ब्रजनीश राणा, अनिकेतन कपोर बिलकुल सही अंसर है मैं बता देता हूँ शिरलंका और विष्प की पहली प्रधानमंतरी महिला बनी है इन्होंने शिरलंका के प्रधानमंत्री के रूप में तीन बार शफ्तली है देख लो कितनी बार शफ्तली है तीन बार ये प्रधानमंत्री बनी है शिरलंका की और वर्ड की भी ठीक है तो most important question होने जा रहे हैं ये अगला सवाल कारगिल की लडाई में पाकिस्तान के विरुद भारती सेना के आकरमन को किस नाम से जाना जाता है यानि कि कौन सा operation चलाया था भारत की सरकार ने जब कारगिल की लडाई हुई थी सभी अपना-पना अंसर जो है वो दीजिए most important questions है वीडियो को देख लीजिए और इनको note भी कर लीजिए मधू C option के साथ जा रहे हैं मुनिश शर्मा विजए अनि केतन LOC के साथ जा रहे हैं और भी हैं सभी अपना-पना अंसर दीजिए प्यारे पर जो बहुत से अंसर दे रहे हैं बहुत अच्छे अंसर दे रहे हैं C option operation विजए operation विजए जो है वो कारगिल की लडाई में जो है वो लगाया गया था बिल्कुल सही अंसर है आपका और मैं बता देता हूँ 26 जुलाई 1999 को भारती सेना ने जमू कश्मीर में कारगिल की पहाडियों पर कबजा जमाय हुए इन पाकिस्तानियों को हराया था और पाकिस्तान को हराने के बाद operation विजए नाम रखा गया था इसे नाम से चाना जा गया था और 26 जुलाई को परते क विजए दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस युद में 500 से जादा भारती जवान जो है वो शहीद हुए थे और भारत पाकिस्तान के जो युद है वो सबसे पहले चार युद लड़ेगे 1947, 1945, 1971, 1999 का युद हुआ है 1947 में भी पटवारे के समय में भी इनों है हमारे सा बंगला किस ने लिखा है बंगला देश का जो गाना है यानि कि उनका राष्ट्री गान जो है वो किस ने लिखा है औप्शन्स हैं आपके पास रविंदरनाट टैगोर, स्रोजनी नाइडू, काजी, नजरूल, इसलाम या असलीमा नसरीन आपके हिसाब से क्या अंसर है सभ का अंसर बिल्कुल सही है देख लेते हैं स्वधेशी आंदोलन का प्रभाब बंगाल के सांस्कृतिक शेतर में देखने को मिला बंगला साहित्य के लिए ये समय स्वन काल जैसा था गुरू रविंदरनाट टैगोर ने इस समय अमार सुनार बंगला नामकीत लिखा जो कि 1971 म में इन्होंने के ही द्वारा लिखा गया है जो कि 24 जनवरी 1950 को संविधान के द्वारा सभीकार भी किया गया है प्यारे बच्चों इसको नोड कर लिए बहुत बढ़िया मुनीश शर्मा 1913 में इनको नौबल प्रस्वाइस जो है वो गितांचली पुस्तक के लिए ही दिया 45 बिल्कुल अंसर है रहेगा नो सेना 1927 में पारित किया गया यह भारतिया एक्ट और मैंने आपको गलत बता दिया था C option ही है A option है A option है यहां पे A होगा A option है A option 1927 में देखिए 1927 में पारित किया गया था और नो सेना का ध्यवाकिशा शानो वरुन 1613 में इस्ट इंडिया कंपनी के युद कार्णी सेना के रूप में इंडियन मैरीन नाम से संगठित की गयी थी 1685 में इसका नाम करण बंबई मैरीन हुआ और 1830 इसवी तक यह चलता रहा था 1927 बहुत बढ़ी अंसर है अनिकेतन अगला सवाल आलू पोस्तो निमन मैं से किस भाती राजे का पारिक भियंजन है जल्दी से अंसर करेगा मुनी शर्मा बता रहे हैं 4 डिसंबर को नेवी डे भी मनाया जाता है बहुत बढ़ी अंसर रहेगा C, पेस्ट बंगणाल पस्चिम बंगाल इसका सही अंसर रहे तो यह पस्चिम बंगाल का लोग्प्रिया विएंजन है इसको याध रखियेगा सानिया मिर्जा द्वारा प्राप्त सर्वोच नागरिक सम्मान कौन सा है सानिया मिर्जा को कौन सा नागरिक सम्मान मिला है रुजाना हमारे साथ क्लास में जुड़िये और क्लास लगाईए सेम टाइम इसी वक्त रुजाना हम क्लासिस लेते हैं और इस वीडियो को जाद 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 या बार-बार देखिए आपको बहुत जादा लाब होने वाला बिचो बहुत ही जादा लाव होगा प्रेक्टनसर देख लेते हैं वो प्डम भूशन दिया है इनको और यार रखी का सानिया मिर्जा जो है वो भारतिय टैनिस खिला रही है और ये 2016 में पदम भूशन दिया गया था इंसे समानित गया है और ये सर्वोच पुरुसकार है लागरिक अगला सवाल दोगरी भाषा परमुक रूप से निमेल की मैं से किस राजेया केंदर शासित प्रदेश में बोली जाती है आपके हिसाब से दोगरी कहां पर बोली जाती है हम भी दोगरी है भाषा बात करते है ऐसे हाँ बताएं दोगरी भाषा कहां पर बोली जाती है जमू कश्मीर के साथ जा रहे हैं बिलकल गड़ बहुत बढ़िया हमारे शेर कुछ न कुछ तो करेंगे बहुत बढ़िया जमू कश्मीर की वरतमान में संग शासित परदेश बन चुका है मैं बोली जाती है और यहां की अधिकारिक प्रमुक भाषा भी है इसे 2004 में भारती संभीदान की आठमी अनुसूची में शामिल किया गया है और लोगरी भाषा जमू कश्मीर के अलावा हिमाचर परदेश और पंजाब के कुछ जिलों में भी और पाकिस्तान के कुछ शित्रों में भी बोली जाती है प्यारे बचों तो ये मोस्ट इंपोर्टन रहेंगे सब के अंसर बिल्कुल सही नजीदी दिमान, मदू, रजिनीश राना, उनीश शर्मा और केतन कपुर, बहुत बढ़े से अंसर दे रहें अगला सवाल, भारत का राष्ट्रियो fal क्या है सासात में अंसर करें एक्टे ही अंसर के क्मेंट कर दिया करो एक्टे ही अंसर क्र दिया करो वाउ, मैंगो आ गया भया, बहुत बढ़ी या प्रेक्ट अंसर है D option आम, आम बिल्कुल सही अंसर है आम, मैंगो भारत का राष्ट ये चिन जो है याद रखिएगा अशोक स्तंब है पुश्प जो है वो कमल है, पल जो है आम है पश्यू जो है वो टाइगर यारी की बाग है नती जो है वो गंगा है ब्रिक्ञट जो है वो बरगत है गीथ है जो बंदे मात्रम है, और कान है हमारा चन गंन मन मेरे प्यारे बचों, इस प्रकार के डिटेल कहीं नहीं मिलेगी वो आपको सिर्फ इसी चैनल पर आपको मिलेगी रेक्ट अंसर रहेगा वो है D option 1998 1998 इसका सही अंसर रहेगा प्यरवचे अखिल भारती त्रिमूल कॉंग्रेस की स्थापना मम्ता बनर जी की द्वारा की गई है किसके द्वारा की गई है मम्ता बनर जी नहीं 1998 में की थी पश्चिम बंगाल में सक्रिय राजितिक दल है यह और बरतमान में लोगसवाग की इसकी 20 सीटे हैं और इसकी बरतमान अध्यक्षपी मम्ता बनर जी है जो की पश्चिम बंगाल की मुख्य मंत्री भी है अगला सवाल अगला सवाल कुस्तक का नाम है इंडिया विंस फ्रीडम कुस्तक के लेख कौन है इंडिया विंस फ्रीडम कि और अपने दोस्तों को भी बोलिए कल से हम प्रॉपर्ली इसी प्रकार से हम क्लासिस को लगाएंगे और जाद ज्यादा रोजाना जुड़िए बस ऑटोमेटिक त्यारी हो जाएगी हो प्रितम नायक जो है वो इसकी प्रमुक पुस्त के हैं बंदरमा सवाल निमेकलिक मैंसे किसे काईदे आजम के नाम से जाना जाता है मैं आपको बता दूँ काईदे आजम के नाम से जाना जाता है बताएं किसे जाना जाता है बहुत ही सिंपल सवाल प्यारे बचों बहुत ही स प्रदर उप पकिस्तान भी माला जाता है, मुहमद अली जिना, पी आप्शन, और मैं आपको बता दूँ कि महात्मा गांधी। रेगुलर्टी हमें दीजिएगा हिंदी इंग्लिश के न्यूस्पेपर क्रेंट अफेर्स पाने के लिए जो है विजबत गौर्णमेंट एप डाउनलोड करें और साथ में हमें फॉलो करें सोचल मीडिया हैंडल पे इसी परकार की क्लासे लगाने के लिए जो है आप हम साहर रखिएगा जय हिंद जय भारत